Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए Share Market की चाल काफ़ी इंपॉर्टेंट आज की डेट में Bank Nifty का कमाल मैं कहूँगा। और क्या कुछ चल रहा है यूएस मार्केट में, साथ के साथ यूरोपियन मार्केट में क्या कुछ हुआ, सारी बातों पे फोकस करते हैं। साथ में Nifty और Bank Nifty के बारे में भी जानते हैं इस छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और technical analysis सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो membership Join बटन पर क्लिक करके। और अब हमारे पास यहाँ पे Telegram Channel भी ओपन है, तो वहाँ पे आप लेटेस्ट अपडेट देख सकते हो Share Market के बारे में, तो ज्वाइन कीजिए Telegram Channel, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया उसका। और अब मैं सीधे आपको लेके चल रहा हूँ यहाँ पे यूएस मार्केट के ऊपर। यूएस मार्केट अभी के हालात देखिए, बहुत तेजी होने के बाद यूएस मार्केट में आज की डेट में जो मैं देख पा देख पा रहा हूँ, देखिए 163 पॉइंट Dow Jones में गिरावट, बट Nasdaq अभी भी देखिए 60 पॉइंट आज तेजी देखने को मिल रही है, यानी कि Nasdaq में तेजी आप देख पा रहे हो, लेकिन Dow Jones में गिरावट। बट यूरोपियन मार्केट में क्या कुछ हुआ, जरा एक नजर डालें। यूरोपियन मार्केट, रशिया के मार्केट ऑलमोस्ट फ्लैट सिचुएशन में थी, ब्रिटेन के मार्केट डाउन थी। और ओवरऑल जरा मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा एरिया को जूम कर लूँ ताकि आप फोकस करके देख पाओ। तो यूरोपियन मार्केट ऑलमोस्ट फ्लैट पड़ी थी, या तो डाउन ही पड़ी थी या फ्लैट पड़ी थी। जिस तरीके से स्पेन की मार्केट थोड़ा पॉजिटिव थी, उसके अलावा ऑलमोस्ट फ्लैट या डाउन थी। जिस तरीके से सुबह जो है एशियन मार्केट ने रिएक्शन दिया था फ्लैट या डाउन के साथ। और बट एशियन मार्केट में आज Nifty 36 पॉइंट ऊपर और Sensex की अगर बात करें तो 187 पॉइंट ऊपर बंद हुआ है। एक पॉजिटिव चीज, और ये पॉजिटिविटी जो आज देखने को मिली वो मेजर जो स्टॉक्स थे वो आप देखोगे तो भाई मेजर स्टॉक बैंक्स, फाइनेंस, ये एक मेजर एरिया आज की डेट में रहा। Infosys IT sector major area, although Reliance Industries ने डाउन करने की कोशिश की, आईटीसी, भारती एयरटेल, इन्होंने कोशिश की मार्केट को डाउन करने की, बट Bank Nifty में अचानक जो तूफान आया आज और वो बहुत तेजी, एक ब्रेकआउट के लेवल पे था, पिछले तीन दिन से कंसोलिडेट कर रहा था और ऐसा लगा कि अब जाएगा, अब जाएगा, अब जाएगा, और आज की डेट में थोड़ा ऊपर जरूर गया। इन्फोसिस छब्बीस पॉइंट का कंट्रीब्यूशन, आईसीआईसीआई बैंक 21-22 पॉइंट का कंट्रीब्यूशन, बजाज फाइनेंस का आज बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा मार्केट में, Axis bank, HDFC, Bajaj Finserv, IndusInd bank, Asian Paints अच्छी खासी तेजी देखने को मिली। अब एक नज़र देखते हैं आज की डेट में क्या कुछ रहा यहाँ पे। अगर आप सेक्टोरियल इंडेक्सेस को देखते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट Nifty Bank के जो है आज की डेट में रहा। उसके अलावा Nifty Bank के अलावा अगर मैं बात करूँ, देखिए 1.93% का उछाल रहा। और अगर फाइनेंशियल सर्विसेज, उसके अलावा Nifty आईटी, बाकी मेटल, फार्मा ये डाउन ही रहे और प्राइवेट बैंक का मेजर कंट्रीब्यूशन था। जरा देखिए एक नजर, Nifty Bank में बंधन बैंक अपर सर्किट लगा था आज की डेट में, इंडसइंड बैंक बहुत ही जबरदस्त तेजी देखने को मिली थी, आरबीएल बैंक देखिए सारे बैंक्स आज पॉजिटिव, फेडरल बैंक, उसके अलावा ICICI bank, Axis bank, HDFC bank का थोड़ा कम कंट्रीब्यूशन था, अगर इसका कंट्रीब्यूशन होता तो मार्केट कहीं ऊपर होती, पर मेजर आईसीआईसीआई बैंक का बड़ा कंट्रीब्यूशन आज की डेट में रहा। उसके अलावा फाइनेंशियल सर्विसेज में आप देखोगे तो भाई Bajaj finance, M and M finance, Bajaj holding, Chola finance और उसके अलावा श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस, अच्छी खासी पॉजिटिविटी इन बड़े फाइनेंस के शेयर्स में देखने को मिली। उसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पे देखिए आईटी सेक्टर, देखिए सुबह से ही एनआईटी टेक्नोलॉजीज, नौकरी, इन्फोसिस, इन्फोसिस ने तो भाई बढ़िया उछाल दिखाया आज की डेट में। एचसीएल टेक्नोलॉजी, माइंडट्री बढ़िया जंप। और अगर मैं यहाँ पे बात करूँ उसके अलावा प्राइवेट बैंक को अगर आप देखो तो देखिए भाई Bandhan bank, IndusInd bank, RBL bank आज कमाल कर गया। लेकिन अब ये सारी चीजें आप देखते हो, समझते हो, लेकिन एक बात याद रखना, मार्केट में चाहे कोई शेयर हो, बजाज फाइनेंस हो और या फिर आपका रिलायंस इंडस्ट्रीज हो, एचडीएफसी बैंक हो, कभी भी Stock Market में अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो जो करेक्शन आती है लेट द करेक्शन रिजॉल्व, और उसके बेसिस पे अपने गोल बना लो। आप मंथली बेसिस पे कर रहे हो या वीकली बेसिस पे या फिर आप डेली टाइम फ्रेम को ट्रेड कर रहे हो, तो वो इंपॉर्टेंट चीज़ है। और गोल बना के फिर जहां पे करेक्शन नहीं दिखती तो माइक्रोस्कोप यूज करके छोटे टाइम फ्रेम पे जाके करेक्शन को देखिए और समझिए उस करेक्शन को, आपको एंट्री का मौका जरूर मिलेगा। कल की डेट पर हम बात कर रहे थे, देखिए आईटीआई के शेयर ने जबरदस्त तूफान मचा रखा था, लेकिन आज की डेट में Ujjivan small finance bank upper circuit 20% का, Bosch, M and M finance, Bandhan bank, NBCC, Motilal Oswal, Bajaj finance, Mass finance, आज तो फाइनेंशियल सर्विसेज। उसके अलावा देखिए आप देखिए किस तरीके से तेजी देखने को मिली। और हुडको का शेयर, इंडसइंड बैंक का शेयर, मेजर शेयर जो है वो एफएल इंडिया को अगर आप देखोगे तो दो तीन दिन से लगातार अपर सर्किट यहाँ पे मार रहा है। और अब मैं आपको लेके जा रहा हूं सीधे इंपॉर्टेंट चीज Nifty और Bank Nifty के ऊपर। देखिए Nifty से स्टार्ट करेंगे, फिर बात करेंगे Bank Nifty की। Nifty जो पोजीशन थी ज्यादा तेजी आज देखने को नहीं मिली, लेकिन 20 ईएमए मंथली के आसपास ही अभी भी होवर कर रहा है। अब बात करते हैं वीकली, वीकली टाइम फ्रेम। देखिए पिछले वीक में जबरदस्त तेजी और इस वीक में 50 ईएमए को पार करके पॉजिटिव दो दिन जरूर हो गए, लेकिन अभी भी पॉजिटिव है। और इंपॉर्टेंट बात तो ये है भाई, जब Nifty की बात हो रही है तो ये बात काफी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान दे लीजिए। Nifty में तेजी आई, करेक्शन आया, तेजी आई, एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट है। अभी ऑल्दो आपको दिख रहा होगा धीरे धीरे करके ऊपर जा रहा है, बट मैं कहूंगा कि एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट यहां पे है। वो करेक्शन ज्यादा बड़ी ना हो लेकिन छोटी हो, बट एक थोड़ा ऊपर जाके हो तब भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एक एटलीस्ट यहां पे एक एरिया मैं कहूंगा ज्यादा हजार पॉइंट नहीं तो 500 पॉइंट 600 पॉइंट एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट है आगे जाने के लिए। अब आप कहोगे आगे जाने के लिए, ये देखिए तेजी आई, करेक्शन आया, और एंट्री के लिए लेट द करेक्शन रिजॉल्व, आपको अपना मौका मिलेगा। और वो मौके के बाद देखिए कहां तक आया। ऐसी सिचुएशन आपको हर शेयर में देखने को मिली होगी, जो भी तेज शेयर जा रहे हैं और वीकली टाइम फ्रेम वाले वीकली, डेली टाइम फ्रेम वाले डेली, बस अपने करेक्शन के रिजोल्यूशन का इंतजार करें। रिजोल्यूशन होते ही आपको एंट्री करनी है विद स्टॉप लॉस ऑफ जो इसका बॉटम पॉइंट है। जैसे यहाँ पे 8800 का बॉटम पॉइंट था, एंट्री देख लीजिए आप। आप आप छोटे टाइम फ्रेम में समझते हैं Nifty को, देखिए जरा सिचुएशन।
छोटे टाइम फ्रेम पे यानी कि डेली टाइम फ्रेम पे अप डाउन चलता रहा। ये बुलिश क्रॉस बन गया था यहाँ पे 8 जून के आसपास तेजी, उसके बाद देखिए करेक्शन आने के बाद जैसे ये करेक्शन रिजॉल्व हुआ था आप देख सकते हो 15 जून 14 जून के आसपास हमने वीडियो जो क्रिएट किए थे क्लियर कट यहाँ पे कहा था कि भाई अब तो ये जो तेजी ट्वेल्थ जून को देखने को मिली थी, इसका मतलब भाई बहुत ही बड़ा बाइंग प्रेशर जो है वो Nifty के ऊपर। और उसके बाद देखिए फिर से तेजी आई, फिर दो तीन दिन करेक्शन कंसोलिडेशन रहा और उसके बाद देखिए फिर से बड़ी रैली। बट अभी जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है Nifty का वो 10,900 के लेवल पे, ये 200 डे का सिंपल मूविंग एवरेज है जो कि एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। तो अब देखिए, लेकिन आज की डेट में फिर से इतनी लंबी लोअर शेडो यानी कि बाइंग प्रेशर आज की डेट में भी देखने को मिला है। एक नजर Bank Nifty को देखते हैं फिर समझते हैं। देखिए Bank Nifty अगर देखोगे तो Nifty से वीक देखने को मिलेगा आपको Bank Nifty, जहां पर Nifty देखिए कहां तक पहुंच चुका है, अपने ट्वेंटी ई एम ए मंथली के पास पहुंच चुका है। और Bank Nifty Nifty के कंपेरिजन में वीक है, Nifty के कंपेरिजन में अभी भी वीक स्टेट में पड़ा है। यानी कि बैंक के शेयर Nifty के शेयर से Nifty में जो मेजर्स है जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज ने पूरा उछाल के रखा हुआ है। और अगर आप एक नज़र देखोगे Nifty और Bank Nifty, जैसे एचडीएफसी बैंक एक बड़ा कंट्रीब्यूटर Bank Nifty के लिए भी और Nifty के लिए भी, लेकिन वो जो है वो आपको Nifty की चाल चलता हुआ दिखेगा एचडीएफसी बैंक। बाकी बैंक के शेयर जनरली Bank Nifty की चाल चलते हुए दिखेंगे, लेकिन एचडीएफसी बैंक का शेयर देखिए थोड़ा सा अलग यहाँ पे। और यहाँ पे अगर आप मैं देख पाऊँ यहाँ पे Bank Nifty को तो जरा ध्यान दीजिए, इस बॉटम पॉइंट के बनने के बाद तेजी आई, करेक्शन आया, तेजी, ये करेक्शन रिजॉल्व होना काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट था। और मैं बार बार आपको कह रहा था कि भाई नियर टू दैट जो मैं कहूँगा ब्रेकआउट, ये कंसोलिडेशन हो रहा है और ये बहुत बढ़िया पॉजिटिव बात है। नियर टू द ब्रेकआउट जो है जब कंसोलिडेशन होता है तो, और ये कंसोलिडेशन पिछले दो हफ्ते तो चला ही चला और पिछले तीन दिन में भी आपने देखा होगा किस तरीके से कंसोलिडेशन हुआ। और ये जो इसका मेजर ब्लॉकर 20 EMA वीकली था वो पार होता हुआ नजर आ रहा है। अब अगला टारगेट 25,000 का है, इसको ध्यान रखें। 25,000 क्या Bank Nifty 25,000 के लेवल पे जा पाएगा? ये देखिए बड़ी तेजी, तीन हॉल्ट कैंडल, और आज की डेट में जो तूफान मचाया Bank Nifty ने वो बहुत ही बेहतरीन तूफान था और उसकी वजह से आज अच्छे खासे जो है आपको इंट्राडे में भी बहुत बढ़िया बढ़िया अपॉर्चुनिटीज देखने को मिली थी। आज की डेट में 6 जुलाई से देखिए आप बिल्कुल फ्लैट था, गैप अप के बाद फ्लैट, फिर आज थोड़ा सा डाउन आया और उसके बाद पॉजिटिविटी। अगर आप इसको आवरली टाइम फ्रेम पे देखोगे तो देखिए ये करेक्शन आई लेकिन आवरली पे बियरिश क्रॉस नहीं बना मूविंग एवरेज में, और वो पॉजिटिव देखने को मिला। जैसे ये लेवल मैं कहूंगा Bank Nifty का पार हुआ 21,800 के आसपास का लेवल, और उसके बाद आप तेजी देख सकते हो Bank Nifty में, बढ़िया तेजी। लेकिन अब ध्यान दें, अब मैं जो आपको स्टॉक दिखा रहा हूं आज की डेट की अगर बात करूं मैं बंधन बैंक में, बंधन बैंक में आवरली चार्ट देखो, बिल्कुल Bank Nifty के ऐसा लग रहा होगा आपको रेप्लिकेशन। देखिए आवरली में बियरिश क्रॉस नहीं बना, that is a big positive. और आज की डेट में अच्छी खासी एंट्री की अपॉर्चुनिटीज, इंट्राडे की अपॉर्चुनिटीज आज देखने को मिली जब 370 के लेवल को पार किया और अच्छा जंप देखिए सीधे सीधे 400 के लेवल पे। इसी तरीके से सिचुएशन आप देखोगे आईसीआईसीआई बैंक को, जरा देखिए आवरली चार्ट, करेक्शन जरूर आया लेकिन आवरली पे बियरिश क्रॉस नहीं बना और बल्कि पॉजिटिविटी। और 7 जुलाई को बड़ी कैंडल, छोटी कैंडल और लायंस अटैक की फॉर्मेशन, उसके बाद देखिए क्या जंप।
सीधे सीधे ये मान के चलिए 365 का लेवल पार करते ही और बहुत ही बढ़िया सीधे 375, यानी कि बढ़िया जंप मैं इसको कहूँगा, दस पॉइंट का ये आईसीआईसीआई बैंक है। भाई यही नहीं, अगर आप इंडसइंड बैंक आज की डेट में तीन मेजर बैंक थे, इंडसइंड बैंक के आवरली को देखोगे तो यहाँ पे भी आपको सिमिलर सिचुएशन देखने को मिली थी। ये देखिए, तो ये स्टॉक्स जो हैं वो फॉलो कर रहे हैं आपके Bank Nifty को। लेकिन अगर एक नजर आप एचडीएफसी बैंक को देखो तो एचडीएफसी बैंक मेजरली Nifty को फॉलो कर रहा है, ना कि Bank Nifty को। ये देखिए इसका स्ट्रक्चर देखोगे तो आपको लगेगा हाँ यार ये तो भाई किसको फॉलो कर रहा है, Nifty को, ना कि Bank Nifty को। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हमने Nifty Bank Nifty के बारे में जानी है और इंडेक्सेस को जरूर देखें, उससे आपको एक गाइडेंस मिलता है उसके स्टॉक्स के साथ साथ। चलिए वाइंड अप करता हूं यहाँ पे वीडियो को। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। चैनल अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और सुबह आठ बजे जरूर देखें सिंगापुर Nifty क्या कर रही है दिन की गाइडेंस के लिए। And thank you, thank you for watching the video.